Hi guys, welcome back to another video. HPPSC PGT paper 1 के लिए इस वीडियो में हम HP GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस HPPSC PGT के ही प्रीवियस एग्जामिनेशन में पूछे गए थे, जो अभी हाल ही में एग्जामिनेशन PGT के कंडक्ट कर हुए। ये क्वेश्चंस आपके PGT Biology और केमिस्ट्री के PGT एग्जामिनेशन के पेपर 1 की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। In Himachal Pradesh the last inhabited village of Baspa valley is. Himachal Pradesh की बसपा घाटी का अंतिम बसा गांव कौन सा है? तो बसपा घाटी का जो अंतिम गांव है बसा हुआ डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में, वो है Chitkul. Chitkul village, option A correct होगा इस क्वेश्चन का। चितकुल विलेज है बसपा घाटी का अंतिम गांव। ये जो बसपा घाटी है इसको सांगला घाटी के नाम से भी जाना जाता है। सांगला घाटी भी पूछ लिया जाता है आपके एग्जामिनेशन में, सांगला घाटी। ओके, अभी असिस्टेंट इंजीनियर का एग्जामिनेशन था, उसमें कांगो पूछ लिया था कि कांगो ये किस जिले में है ये स्थान कांगो, तो ये भी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ही है। किब्बर आपने सुना होगा, किब्बर लाहौल स्पीति में है और किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। 1400 स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है टोटल। खास बात यह है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भी PGT PAPER 1 में क्वेश्चन पूछा गया था। हिमाचल प्रदेश में टोटल 31 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। अगला क्वेश्चन है question number 12, in which of the following raja of Chamba's time there existed the Hal copper in Chamba. Chamba राज्य के किस निम्नलिखित चंबा नरेश के समय हल कॉपर माइंस अस्तित्व में आई? चंबा राज्य में जब हल कॉपर माइंस के अस्तित्व का पता चला था उस समय चंबा के राजा थे Pratap Singh Varman. Option C correct होगा, प्रताप सिंह वर्मन। प्रताप सिंह वर्मन ये अकबर का समकालीन था, अकबर का समकालीन था प्रताप सिंह वर्मन। और प्रताप सिंह वर्मन के राजगुरु का नाम था रामपति। रामपति प्रताप सिंह वर्मन के राजगुरु का नाम था, राजगुरु का नाम था और अकबर का समकालीन था। ऑप्शन में पृथ्वी सिंह है। पृथ्वी सिंह मुगल बादशाह शाहजहां का समकालीन था, ये शाहजहां का समकालीन था। ये प्रताप सिंह वर्मन के बाद चंबा का राजा बना था। वीर वर्मन कोई ऐसा नाम नहीं मिलता है चंबा राजाओं की वंशावलियों में। भूरी सिंह का नाम आप सभी को पता होगा क्योंकि भूरी सिंह म्यूजियम के नाम से एक म्यूजियम है चंबा में। भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना 1908 में हुई थी। किसने की थी? भूरी सिंह म्यूजियम खोला था डॉक्टर भोगल के द्वारा, डॉक्टर भोगल के द्वारा। ओके, अगला क्वेश्चन है question number 13, consider the following about Kangra district of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के कांगड़ा जिले के बारे में निम्नलिखित पर विचार कीजिए।
पहला है कि इसके पूर्व में कुल्लू और मंडी जिले हैं, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। इसके पूर्व में डिस्ट्रिक्ट कुल्लू और डिस्ट्रिक्ट मंडी है। यह क्षेत्र में राज्य का सबसे बड़ा जिला है। राज्य का सबसे बड़ा, बड़ा जिला कांगड़ा नहीं है, सबसे बड़ा जिला है लाहौल स्पीति। कांगड़ा का जो टोटल एरिया है वो है पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस मीटर स्क्वायर किलोमीटर, पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस स्क्वायर किलोमीटर है कांगड़ा जिले का टोटल एरिया क्षेत्रफल, जो कि हिमाचल प्रदेश का टोटल 10.31% एरिया कवर करता है। वहीं अगर लाहौल स्पीति जो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है एरिया वाइज, उसका क्षेत्रफल है तेरह हज़ार आठ सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर, जो कि है चौबीस point eight five, twenty four point eight five square kilo percent, चौबीस पॉइंट पचासी परसेंट है टोटल एरिया इसका हिमाचल प्रदेश के कंपेरिजन में। नेक्स्ट स्टेटमेंट है देहरा गोपीपुर की सारी तहसील ब्यास और बंगाना घाटियों में है, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है। लास्ट स्टेटमेंट है मंडी जिले में पपरोला श्रृंखला सिकंदर धार, सिकंदर धार का नाम ले लेती है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। मंडी जिले में जो पपरोला श्रृंखला है उसे मंडी में सिकंदर धार के नाम से जाना जाता है। पपरोला ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ती है और सिकंदर धार ये डिस्ट्रिक्ट मंडी में आती है। ओके, तो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है ये। तो स्टेटमेंट सेकंड और स्टेटमेंट फोर्थ सही है, सॉरी स्टेटमेंट फर्स्ट और स्टेटमेंट फोर्थ सही है, फोर्थ और first. Okay, so option D correct होगा, स्टेटमेंट फोर्थ और स्टेटमेंट फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में कितने बिना बसे गांव हैं? बिना बसे गांव कितने हैं? The number of uninhabited villages in Himachal Pradesh as per census 2011। Uninhabited villages in Himachal Pradesh is 2808, 2808 villages uninhabited हैं। ओके, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ये तो हो गया अनइनहेबिटेड। अगर इनहेबिटेड की बात करें, अनइनहेबिटेड विलेजेस की, तो इनकी संख्या है सतारह हजार आठ सौ बयासी विलेजेस। बसे विलेजेस की संख्या है सतारह हजार आठ सौ बयासी और बिना बसे गांव की संख्या है दो हजार आठ सौ आठ। ओके, ये डेटा आपको याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है question number 15, how many conservation reserves did Himachal Pradesh have up to 2022? वर्ष 2022 तक हिमाचल प्रदेश में कितने संरक्षण सुरक्षित यानी कंजर्वेशन रिजर्व थे? तो हिमाचल प्रदेश में टोटल 4 कंजर्वेशन रिजर्व्स हैं। अब कौन-कौन से हैं इनको भी जान लीजिए। एक तो है दाड़ला घाट, दाड़ला घाट, सेकंड नैना देवी, नैना देवी कंजर्वेशन रिजर्व, थर्ड है पॉटर हिल, पॉटर हिल और फोर्थ है शिल्ली, इनमें से सबसे पुराना है पॉटर हिल, जो जिसकी फॉर्मेशन हुई थी, क्रिएशन हुई थी 2008 में। बाकी दारलाघाट 2013 में, नैना देवी 2013 में और शिल्ली भी 2013 में क्रिएट किया गया था, इनकी क्रिएशन हुई थी। इनमें से सबसे बड़ा है नैना देवी रिजर्व, जिसका एरिया है सतारह point zero one square kilometre. Himachal में पांच ऑप्शन में दिया है, ये पांच नेशनल पार्क्स हैं, नेशनल पार्क्स हैं पांच। कौन कौन से हैं? एक तो कुल्लू में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, दूसरा इंद्रकिला नेशनल पार्क, थर्ड हो गया खीरगंगा, ये तीनों डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। फोर्थ है सिम्बलवाड़ा नेशनल पार्क, ये सिरमौर में है, सिम्बलवाड़ा एस से और सिरमौर भी एस से, इसको याद रख सकते हैं, सिम्बलवाड़ा सिरमौर में है एस। और फिफ्थ है पिन वैली नेशनल पार्क, ये लाहौल स्पीति में है। इन पांचों में से सबसे छोटा है Simbalwada national park. Simbalwada national park को कर्नल शेरजंग नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, colonel Sherjang national park. Okay, ये सबसे छोटा है और इसका जो है एरिया है वो है सत्ताईस पॉइंट एट एट स्क्वायर किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है question number 16, as per advance estimates the agriculture is expected to grow in 2022-23 in Himachal Pradesh. अग्रिम अनुमानों के अनुसार हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2022-23 में कृषि के विकास की कितनी आशा है? ये एडवांस एस्टिमेट ये 2021 में लगाया गया था, 2022-23 का, तो उस समय का ये एडवांस था। अभी ये पास्ट में हो चुका है, लेकिन ये क्वेश्चन ये पुराना कहीं से एज इट इज उठाया था। उस समय कितनी एस्टिमेट लगाया गया था 2022-23 के लिए, तो उस समय agriculture was expected to grow 3.5%। Okay, option D इसमें करेक्ट हुआ। अगला क्वेश्चन है, identify the year in which the percentage of Himachal Pradesh growth rate was higher than the national economy. उस वर्ष की पहचान कीजिए जिसमें हिमाचल प्रदेश की विकास दर राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था से अधिक थी। तो वर्ष 2019-20 की हिमाचल प्रदेश की विकास दर राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था से अधिक थी, ऑप्शन सी करेक्ट हुआ। अगला क्वेश्चन है question number 18, the number of cantonment areas in Himachal Pradesh up to 2023 was. Himachal Pradesh में वर्ष 2023 तक सैन्य छावनियों की संख्या कितनी थी? तो कैंटोनमेंट एरियाज जो सैन्य छावनियां हैं हिमाचल प्रदेश में वो टोटल 7 हैं, ऑप्शन बी करेक्ट हुआ, 7 सैन्य छावनियां हैं। कौन कौन सी हैं, कहाँ है? एक तो सुबाथू है, सुबाथू, दूसरी कसौली, तीसरी जतोग, जतोग डिस्ट्रिक्ट शिमला में, सुबाथू और कसौली डिस्ट्रिक्ट सोलन में, सुबाथू पहली, कसौल दूस, कसौली दूसरी, तीसरी जतोग, फोर्थ डगशाई, डगशाई सोलन में। और फिफ्थ बकलोह, बकलोह, बकलोह चंबा। सिक्स्थ डलहौजी, डलहौजी चंबा। और सेवन्थ योल, सेवन्थ है योल, योल डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। तो ये सात छावनियां हैं हिमाचल प्रदेश में। पूरे देश की बात करें तो पूरे देश में बासठ छावनियां हैं, जिनमें से सात हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty, identify the state which is below Himachal Pradesh in per capita income in 2021-22। उस राज्य की पहचान कीजिए जिसकी वर्ष 2021-22 में प्रति व्यक्ति आमदनी, आमदनी हिमाचल प्रदेश से कम थी। तो वर्ष 2021-22 में पर कैपिटा इनकम हिमाचल प्रदेश की थी दो लाख एक हज़ार दो सौ इकहत्तर। अब हिमाचल से कम पर कैपिटा इनकम किस स्टेट की थी, इस क्वेश्चन में पूछा है। तो पंजाब स्टेट की पर कैपिटा इनकम 2021-22 में हिमाचल प्रदेश से कम थी। तो पंजाब की पर कैपिटा इनकम थी एक लाख अट्ठासठ हज़ार सात सौ आठ। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, how many posts of pradhan were reserved for women in village panchayats by the Himachal Pradesh government in 2010। Himachal Pradesh सरकार द्वारा 2010 में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों में कितने प्रधान के पद आरक्षित किए गए? तो 2010 में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों में 1622 पद आरक्षित थे महिलाओं के लिए। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब यहाँ पंचायत की बात हो रही है तो भारत में राजस्थान पहला ऐसा राज्य था, राजस्थान, जहाँ पंचायती राज की स्थापना हुई थी। 2 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज की शुरुआत हुई थी राजस्थान के नागौर जिले से, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 22, Shyam Sharan Negi of Himachal Pradesh and oldest voter of India cast his vote in 2022 for the Himachal Pradesh के श्याम शरण नेगी, जो भारत के सबसे पुराने मतदान करने वाले व्यक्ति थे, है नहीं थे, इनकी डेथ हो गई अब, उन्होंने वर्ष 2022 तक कितनी बार मतदान किया? तो उन्होंने 2022 तक 34 बार मतदान किया था। ओके, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, 34 बार। श्याम शरण नेगी ये डिस्ट्रिक्ट किन्नौर से थे और ये आज़ाद भारत के पहले वोटर थे। Okay, first voter. अगला क्वेश्चन है question number 23, identify the location of Dhankar monastery in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में धनखड़ मोनेस्ट्री के स्थान की पहचान कीजिए। तो धनखड़ मोनेस्ट्री स्पीति घाटी में है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, स्पीति। धनखड़ मोनेस्ट्री के साथ स्पीति में एक और मोनेस्ट्री है, की मोनेस्ट्री। की मोनेस्ट्री है। की मोनेस्ट्री हिमाचल की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी मोनेस्ट्री है, सबसे बड़ी और सबसे ऊंची। और अगर सबसे पुरानी की बात करें, ओल्डेस्ट की बात करें, सबसे पुरानी मोनेस्ट्री की, तो वो है ताबो मोनेस्ट्री।
ताबो मोनेस्ट्री, ताबो मोनेस्ट्री से भी अभी एचपीएससी के, HPPSC के पीजी पेपर 1 में इसमें क्वेश्चन पूछा गया था ताबो मोनेस्ट्री से। ये जो ताबो मोनेस्ट्री है ये विश्व की सबसे पुरानी मोनेस्ट्री में से है। ये जो ताबो मोनेस्ट्री है इसे हिमालय का अजंता कहा जाता है, हिमाचल का अजंता या हिमालय का अजंता, हिमालय का अजंता कहा जाता है ताबो मोनेस्ट्री को। हिमालय का या हिमाचल का, हिमाचल का एलोरा किसे कहा जाता है, किस टेम्पल को कहा जाता है हिमाचल का एलोरा? कमेंट सेक्शन में लिखना है आपको। ताबो मोनेस्ट्री की स्थापना हुई थी 996 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, the banners of the east titled painting was made by which of the following painter of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के निम्नलिखित चित्रकार ने बैनर्स ऑफ द ईस्ट शीर्षक चित्रकला बनाई थी। बैनर्स ऑफ द ईस्ट ये पेंटिंग निकोलस रॉरिक की है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, निकोलस रॉरिक। इसके अलावा और पेंटिंग्स भी हैं इनकी, जैसे mother of the world, Himalayas, visitor of visitor from the over the sea, drops of life, the last angel, burning of darkness, ये सारे इनके पेंटिंग्स के नाम थे। निकोलस रॉरिक को महर्षि के नाम से जाना जाता है, महर्षि इनका उपनाम था। राजकुमारी अमृत कौर जो ऑप्शन में है, ये हिमाचल प्रदेश के महासू संसदीय क्षेत्र से संसद चुनी गई थी लोकसभा में उन्नीस सौ बावन में, बावन के जनरल इलेक्शन में। और ये राजकुमारी अमृत कौर भारत की पहली महिला हेल्थ मिनिस्टर रही, स्वास्थ्य मंत्री। भारत की पहली महिला स्वास्थ्य मंत्री, हेल्थ मिनिस्टर राजकुमारी अमृत कौर रही। ओके, अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज का। सूरत सिंह वैद्य या वैद्य सूरत सिंह भी कहा जाता है इन्हें, a member of Prajamandal belonged to which following district of Himachal Pradesh. Prajamandal के सदस्य सूरत सिंह वैद्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले से, से थे? इनका संबंध डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से था, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से थे Vaidya Surat Singh. Option A correct हुआ। Okay, so which following valley of Himachal Pradesh is not matched correctly. तो यहाँ पे पहले बल वैली दी है, बल वैली मंडी में है, बिल्कुल करेक्ट मैच्ड है। सेकंड है सांगला वैली, सांगला वैली किन्नौर में है, सही मैच है। थर्ड है पिन वैली, पिन वैली कुल्लू दिया गया है, कुल्लू में नहीं है पिन वैली, पिन वैली है लाहौल स्पीति में। तो थर्ड स्टेटमेंट करेक्टली मैच नहीं है तो सही हो जाएगी option C. Fourth Churah valley दी है, चुराह वैली चंबा में है, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। सो इस क्वेश्चन का हो जाएगा option number C. Next question जो है ये क्वेश्चन नंबर 2, इसमें which following is not correct about, not correct about Kangra district of Himachal Pradesh. यहाँ बोला गया है कि कांगड़ा जिले के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है। लेकिन इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इस क्वेश्चन में तीन स्टेटमेंट्स गलत दे दी गई हैं और फर्स्ट स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। तो इस आंसर के ऑप्शन के हिसाब से ये क्वेश्चन होना चाहिए था कि which of the following statement is correct about Kangra district. यहाँ पे नॉट दे दिया गया है, जिस वजह से ये क्वेश्चन गलत हो चुका है।
तो और जो फाइनल आंसर की है उसमें भी, सॉरी जो ऑफिशियल आंसर की है प्रोविजनली, उसमें भी ऑप्शन ए करेक्ट दिया गया है। तो आंसर को देखते हुए ऐसा लगता है कि क्वेश्चन ही गलत हो चुका है, यहाँ पे नॉट नहीं होना था, जिसकी वजह से इस क्वेश्चन में ग्रेस मार्क्स मिल जाएगा सभी को एक नंबर का। ओके, तो सभी को इस क्वेश्चन में ग्रेस मार्क्स मिलेगा। अगला क्वेश्चन है question number third, identify the lake of Himachal Pradesh which is located at the highest altitude from the following. तो यहाँ पे झीलें दी गई हैं, आपको बताना है कि कौन सी झील सबसे हाई एल्टीट्यूड पे है। पहली है नाको झील, नाको लेक डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में है और इसका एल्टीट्यूड है तीन हज़ार छः सौ बासठ मीटर एबव सी लेवल। इसके बाद है कालासर लेक, कालासर लेक मंडी में है और इसका एल्टीट्यूड है सत्रह सौ पचपन मीटर। थर्ड है चंद्रकूप लेक, चंद्रकूप लेक चंबा में है और इसका एल्टीट्यूड है तीन हज़ार चार सौ पचास या चौंतीस सौ पचास मीटर। और फोर्थ है श्रृंगतिंगु लेक, इसे श्रृंगतुंग लेक, इस ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है, श्रृंगतुंग लेक डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है और इसका एल्टीट्यूड बयालीस सौ मीटर है, बयालीस सौ मीटर एबव सी लेवल। तो सबसे ज़्यादा एल्टीट्यूड यहाँ पे श्रृंगतुंग लेक का ही है, बयालीस सौ मीटर। सो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, श्रृंगतुंग लेक, ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourth, which following district of Himachal Pradesh had more female rural population than man as per census 2011। निम्नलिखित में से जो जिले दिए गए हैं इनमें से ग्रामीण महिलाओं की पॉपुलेशन पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा है किस जिले में? तो यहाँ पे मंडी जिले में ग्रामीण महिलाओं की पॉपुलेशन अधिक है पुरुषों के मुकाबले। पुरुषों की पॉपुलेशन यहाँ पे चार लाख छियासठ हज़ार के समथिंग है और वहीं पे महिलाओं की पॉपुलेशन यहाँ पे चार लाख इकहत्तर हज़ार समथिंग है। ओके, तो महिलाएं की संख्या यहाँ पे अधिक है, ग्रामीण महिलाओं की यहाँ पे बात हो रही है, पूछा था ग्रामीण महिलाएं की रूरल पॉपुलेशन। सो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट होगा, मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifth, identify the rank of Himachal Pradesh of the total its total geographical area in India in 2022 from the following. The rank of Himachal Pradesh of the total geographical area in India is seventeenth, seventeenth rank है हिमाचल प्रदेश का भारत में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, सत्रहवां। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, which following is the increase of a correct percentage of Himachal Pradesh gross state domestic product at current prices in 2022-23। तो increase of correct percentage of Himachal Pradesh gross state domestic product at current prices in 2022-23 is 11.4%। Option D correct होगा इसमें, 11.4% जो वृद्धि हुई है। अगला क्वेश्चन है question number seven, how many S Cs, S Ts and OBCs persons have been benefited up to December 2023 in Himachal Pradesh under the Swarna Jayanti Ashray Yojana या हाउसिंग सब्सिडी। तो दिसंबर 2023 तक एस सी, एस टी और ओबीसी की कैटेगरी में आने वाले लोग स्वर्ण जयंती आश्रय योजना या हाउसिंग सब्सिडी के अंतर्गत लाभान्वित हुए थे, टोटल 547 लोग। ओके, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, 547। अगला क्वेश्चन है question number 8, identify the district of Himachal Pradesh which has which had the largest number of backward panchayat in 2014। 2014 में हिमाचल प्रदेश की किस जिले में सबसे ज़्यादा बैकवर्ड पंचायती थी? तो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में सबसे ज़्यादा बैकवर्ड पंचायती थी 2014 में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, 2014। अगला क्वेश्चन है question number 9, which following location of Adi Brahma temple is correct in Himachal Pradesh. तो आदि ब्रह्मा टेम्पल की लोकेशन पूछी है हिमाचल प्रदेश में कहाँ है आदि ब्रह्मा टेम्पल। आदि ब्रह्मा टेम्पल जो है ये खोखन में है, खोखन डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के अंतर्गत आता है। आपने एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी पढ़ी होगी, खोखन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। तो खोखन में है Adi Brahma temple, option C correct होगा, खोखन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेंथ, यहाँ सेंसस से पूछा गया था। From which following state of India Himachal Pradesh density of population per square kilometre was less as per census 2011। Census 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जो जनसंख्या घनत्व है वो किस, जो यहाँ पे दिए गए हैं स्टेट्स, इनसे कम है। तो हिमाचल प्रदेश का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, जनसंख्या घनत्व है, वो है 123 व्यक्ति पर स्क्वायर किलोमीटर। ओके, 123 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर है हिमाचल प्रदेश का पॉपुलेशन डेंसिटी। तो सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश की अगर पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें पर square kilometre density of population, तो यहाँ पे अरुणाचल में है 17 पीपल, ओके, 17 लोग। मेघालय की है 132 लोग पर स्क्वायर किलोमीटर, मणिपुर की है 122 और सिक्किम की है 86, 86, 86 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर। तो यहाँ पे पूछी है कि हिमाचल की जो density of population per square kilometre है वो निम्नलिखित में से किस स्टेट से कम है। तो यहाँ पे एक ही स्टेट है जिसकी हिमाचल से ज़्यादा है, मेघालय की। मेघालय की 132, बाकी अरुणाचल प्रदेश की 17, मणिपुर की 122, 123 से कम रहेगी ये भी, सिक्किम की भी हिमाचल से कम है। तो इन तीनों की कम है, बचता है मेघालय। तो मेघालय इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है question number 11, how many medals have been won by Himachal Pradesh University Shimla in Khelo India University Games 2024। Khelo India University Games 2024 में जो हुई, इनमें हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने कितने मेडल जीते? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 में हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने टोटल 8 मेडल जीते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, 8 मेडल्स। सबसे ज़्यादा मेडल चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने जीते, टोटल 27 मेडल।
सॉरी सत्ताईस नहीं, सेवेंटी वन, इकहत्तर मेडल जीते चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने और ये टॉप पे रही। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने टोटल आठ मेडल जीते, जिनमें से दो गोल्ड, चार सिल्वर और दो ब्रॉन्ज। ओके, टोटल आठ मेडल जीते हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स ये आस गुवाहाटी में आयोजित की गई थी, गुवाहाटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, identify the year when Shimla became the capital of British India from the following. Shimla कब ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी थी? तो 1864 में, अठारह में शिमला को ब्रिटिश इंडिया की राजधानी बनाया गया था, कैपिटल बनाया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, identify from the following authors of Himachal Pradesh who has written the Himavat. Himavat जो पुस्तक है इसके राइटर कौन है, ऑथर कौन है? तो हिमावत पुस्तक के जो ऑथर हैं वो है Nicholas Roerich. Nicholas Roerich correct answer होगा ऑप्शन ए, निकोलस रॉरिक के द्वारा लिखी गई है हिमावत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन में पूछते हैं which following chief minister of Himachal Pradesh had the longest tenure of office. तो लॉन्गेस्ट टेन्योर हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का रहा वाई एस परमार का। वाई एस परमार हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री तो थे ही, ये चार बार मुख्यमंत्री बने, फोर टाइम ये मुख्यमंत्री रहे, चीफ मिनिस्टर रहे वाई एस परमार। पहली बार बने ये उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन तक, दूसरी बार ये उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ सतासठ तक चुने गए, थर्ड टाइम उन्नीस सौ सतासठ से ये उन्नीस सौ बहत्तर तक और फोर्थ टाइम उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक। चार टेन्योर रहे इनके। ठाकुर रामलाल दो बार मुख्यमंत्री रहे थे, एक तो उन्नीस सौ सत्तर में और दूसरी बार उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ तिरासी। शांता कुमार भी दो बार सीएम रहे हिमाचल प्रदेश के। ये पहले सीएम थे जो गैर कांग्रेसी थे हिमाचल प्रदेश में। ये जनता पार्टी से पहली बार चुने गए थे। 1977 से 1980 तक ये जनता पार्टी द्वारा चुने गए थे, पहले नॉन कांग्रेसी चीफ मिनिस्टर थे हिमाचल प्रदेश के। और दूसरा टेन्योर इनका 1990 से उन्नीस सौ बानवे के बीच में रहा, 1990 से उन्नीस सौ बानवे। उस समय जनता पार्टी जो है बीजेपी में चेंज हो गई थी, ओके, भारतीय जनता पार्टी में। और फोर्थ प्रेम कुमार धूमल भी दो बार सीएम चुने गए हिमाचल प्रदेश के, एक तो उन्नीस सौ अठानवे से 2003 और दूसरा टेन्योर रहा इनका 2007 से 2012।
ओके, तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Y S Brahman, option A. तो क्वेश्चन नंबर 15 है, identify, identify the district of Himachal Pradesh where the Pajhota movement was organised from the following. तो पझौता आंदोलन जो था, पझौता मूवमेंट, ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में ऑर्गेनाइज हुआ था, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में हुआ था ये पझौता आंदोलन 1942 में, और इसे, इस आंदोलन को लीड किया था वैद्य सूरत सिंह ने। वैद्य सूरत सिंह इसके जो है मेन लीडर थे। ये तो पंद्रह। Which of the following statements is correct? First statement है Dhauladhar range branches off from the great Himalayan ranges near Badrinath. Dhauladhar पर्वतमाला की शाखाएँ बद्रीनाथ के पास ग्रेट हिमालयन पर्वतमाला से निकलती हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। जो धौलाधार रेंजेस है ये बद्रीनाथ के पास से ग्रेट हिमालयन से मिलती हैं, ग्रेट हिमालयन रेंजेस से। अगर इन रेंजेस की बात करें तो धौलाधार रेंजेस की हाइट जो है ये 3050 मीटर से लेकर लगभग 4500 मीटर तक है। और ये जो धौलाधार रेंजेस हैं ये हिमाचल में जहाँ से एंटर करती हैं उस जगह का नाम है खेड़ी। खेड़ी नामक स्थल से ये हिमाचल प्रदेश में एंटर करती हैं धौलाधार रेंजेस। अगली स्टेटमेंट है statement 2, the Pir Panjal range separate the drainage of the Spiti river from that of the river Beas. यानी कि जो पीर पंजाल श्रेणी है ये स्पीति नदी के जल निकासी को व्यास नदी से अलग करती है। देखिए पीर पंजाल रेंजेस ये स्पीति और ब्यास रिवर को सेपरेट नहीं करती है, तो ये स्टेटमेंट तो गलत है बिल्कुल। पीर पंजाल जो रेंज है ये सेपरेट करती है चिनाब और रावी को, ओके, चिनाब एंड रावी को सेपरेट करती है ये। थर्ड स्टेटमेंट है the Zanskar range is the easternmost range which separate Spiti and Kashmir from Tibet. ये जो झांस्कार श्रेणी है, झांस्कार रेंज है, ये सबसे पूर्वी श्रेणी है, बिल्कुल करेक्ट है, जो स्पीति और कश्मीर को तिब्बत से अलग करती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, स्टेटमेंट 3 इज करेक्ट। झांस्कार रेंज जो है ये सबसे पूर्वोत्तर रेंज है, पूर्वी रेंज है ये, ये सेपरेट करती है स्पीति और कश्मीर को तिब्बत से, स्पीति को करती है, कश्मीर को करती है और साथ में किन्नौर को भी अलग करती है। ओके, और फोर्थ स्टेटमेंट है the Gumrang and Sholarang passes connected the, uh, connect the basins of the river Chandrabhaga with its basin to the basin in Tibet. जो गुलरांग, गुमरांग और शोलारंग दर्रे हैं ये चंद्रभागा नदी के बेसिन को तिब्बत में इसके बेसिन से जोड़ते हैं। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, स्टेटमेंट फॉल्स है। तो ये पासेस कनेक्ट करते हैं सतलुज के हिमालयन बेसिन को, सतलुज हिमालय बेसिन को तिब्बत से कनेक्ट करते हैं, ये चंद्रभागा के नहीं करते। तो फोर्थ स्टेटमेंट भी करेक्ट है, इनकरेक्ट है, और फर्स्ट करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, थर्ड करेक्ट थी और फोर्थ इनकरेक्ट। तो first and third statement is correct, option B correct होगा, फर्स्ट एंड थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, select the incorrect combinations from the following. निम्नलिखित में से गलत संयोजन का चयन कीजिए। यहाँ पे मैच दिए गए हैं, कौन सा मैच गलत है। सबसे पहले दिया गया है बहादुरपुर एंड बंदला रेंजेस। बहादुरपुर, बहादुरपुर धार और बंदला धार ये डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर की धारें हैं। ये बिलासपुर में टोटल सात धारें हैं, जिनमें से दो धारें दी गई हैं, बहादुरपुर धार और बंदला धार। अब एक बहादुरपुर धार है, एक बंदला धार है। जो बीच का स्पेस है ये वैली है, इसको बोलते हैं दावी घाटी या दावी वैली। तो यहाँ पे डैमी वैली लिखा है, इसका मतलब दावी वैली है, दावी घाटी। तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है, दावी घाटी है बहादुरपुर धार और बंदला धार के बीच में। देखिए ये स्प्रून घाटियाँ हैं, स्प्रून घाटी ये डिस्ट्रिक्ट सोलन में है। ये जो मारकंडा और धरती रेंजेस दी गई हैं ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है। क्यारदा दून वैलीज में, ये क्यारदा दून वैलीज में है जो कि डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में आती है। दून एंड स्प्रून घाटियाँ ये डिस्ट्रिक्ट सोलन में है। ओके, क्यारदा दून, दून और स्प्रून, इन दोनों में नेम सिमिलर हैं लेकिन ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में आती हैं। ओके, दून एंड स्प्रून सोलन में है और क्यारदा दून ये सिरमौर में है। तो ये मारकंडा और मारकंडा रेंजेस ये इन्होंने दून और स्प्रून घाटियों से हाथ मैच कर दी थी, तो ये मैच गलत है। ओके, तो ऑप्शन जो है स्टेटमेंट जो यहाँ मिलान टू है ये गलत है। चंद्रताल झील नेक्स्ट दिया गया है, चंद्रताल लेक, चंद्रताल लेक कुंजुम रेंज में आता है, तो स्टेटमेंट थ्री बिल्कुल करेक्ट है। और फोर्थ जो यहाँ पे मिलान दिया गया है, मैच दिया गया है, पार्वती नदी का स्रोत, सोर्स ऑफ पार्वती रिवर। तो source of Parvati river is a Mantalai lake, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। Mantalai lake, Mantalai lake district Kullu में है, यहाँ से पार्वती रिवर का उद्गम होता है। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि गलत संयोजन या इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन कौन सा है, तो इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन जो है सेकंड है, only two, option D. Next question भी स्टेटमेंट बेस्ड है, which of the following statement is statements is correct. कौन सी स्टेटमेंट निम्नलिखित में से सही है। पहली स्टेटमेंट है, according to G A Grierson Kahluri is an offshoot of a rude Punjabi. G A Grierson के अनुसार कहलूरी असभ्य पंजाबी की एक शाखा है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, स्टेटमेंट वन इज करेक्ट. ये ग्रियर्सन ने कहा है कि जो कहलूरी, कहलूरी बोली जो है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर की, कहलूर की, वो असभ्य पंजाबी की एक शाखा है। दूसरी स्टेटमेंट है किन्नौरी जंगराम मिश्रण सांगला तहसील के करछम और चितकुल गांवों में प्रयुक्त होने वाली बोली है। Kinnauri Jangram mixture is the dialect used in Karcham and Chitkul villages of Sangla tehsil. Statement two भी बिल्कुल करेक्ट है। किन्नौरी जंगराम इसका जो मिक्सचर है ये बोली है करछम और चितकुल के गांवों में यूज होने वाली, जो कि सांगला तहसील के अंतर्गत आती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। स्टेटमेंट थर्ड है, The dialect spoken in Rampur Bushahr, Kumarsain and Kotgarh regions and in the nearby parts of the Satluj valley is called Kochi. Rampur Bushahr, Kumarsain और कोटगढ़ क्षेत्रों और सतलुज घाटी के आसपास के हिस्सों में जो बोली बोली जाने वाली जो बोली है, वहाँ की डायलेक्ट है, उसका नाम कोची है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है। जो यहाँ सतलुज घाटी के आसपास के जो रीजन है, जैसे रामपुर हो गया, बुशहर, कुमारसेन, कोटगढ़, जितने भी सतलुज वैलीज के रीजन है इन शिमला डिस्ट्रिक्ट, यहाँ बोली जाने वाली जो बोली है वो कोची है, इसका नाम कोची है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। Statement three is correct. Fourth statement है according to doctor Bholanath Tiwari, Pahari language originated from from Dardi and Pischhi. Doctor Bholanath Tiwari के अनुसार पहाड़ी भाषा की उत्पत्ति दर्दी और पिश्ची से हुई है। देखिए ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है, पहाड़ी भाषा की उत्पत्ति दर्दी और पिश्ची से हुई है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन ये स्टेटमेंट भोलानाथ तिवारी द्वारा नहीं दी गई है। ओके, ये स्टेटमेंट दी गई है जी ए ग्रियर्सन के द्वारा। जी ए ग्रियर्सन, जी ए ग्रियर्सन की ये स्टेटमेंट है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी क्योंकि ये भोलानाथ तिवारी के द्वारा नहीं दी गई है स्टेटमेंट। तो यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट्स करेक्ट है, फोर्थ स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो यहाँ पूछा गया था क्वेश्चन में कौन कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, स्टेटमेंट फर्स्ट, सेकंड और third, option number C correct होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है select the incorrect statement from the following. पहली स्टेटमेंट है the Khunds are the are the martial people of Kangra. This statement is well correct. Khund जो है ये कांगड़ा के योद्धा हैं। Khunds are the martial people of Kangra, statement one is correct. अगला स्टेटमेंट है the most popular dance of Kinnaur is Kyang. तो क्यांग किन्नौर का पॉपुलर डांस है, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। किन्नौर के कुछ डांसेस है जैसे क्यांग, बेख्यांग, बेंगचू, ये किन्नौर के डांस हैं। ये एक ग्रुप डांस है, ओके, ग्रुप डांस है ये, इसमें गर्ल्स और बॉयज़ दोनों डांस करते हैं, मेल और फीमेल दोनों इकट्ठे होकर डांस करते हैं ट्रेडिशनल क्लोथ्स को पहन के। स्टेटमेंट थर्ड है Buda is the famous group dance of Mandi. देखिए ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। बूढ़ा जो लोक नृत्य है ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर का लोक नृत्य है, ओके, सिरमौर का लोक नृत्य है, ये फोक डांस है, ये मंडी का डांस नहीं है। हमने अपने प्रीवियस वीडियो में भी कई बार डिस्कस किया है जब हमने लोक नृत्य वगैरह डिस्कस किए थे डिटेल में। फोर्थ स्टेटमेंट है the Buddhist people of Lahaul Spiti and Kinnaur perform mask dances. Mask dance perform करते हैं किन्नौर और लाहौल स्पीति के पीपल, बुद्धिस्ट लोग जो हैं, इनका मुखौटा नृत्य है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। मुखौटा नृत्य प्रसिद्ध है कुल्लू और लाहौल स्पीति के बुद्धिस्ट लोगों का। इस नृत्य को शैतान का नाच भी कहते हैं, शैतान का नाच।
सेम इसी प्रकार का डांस होता है जिसे मुखौटा पहनकर किया जाता है, इसे राक्षस नृत्य कहते हैं, राक्षस नृत्य। तो इस क्वेश्चन में केवल स्टेटमेंट थर्ड ही इनकरेक्ट थी, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ओनली थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है। इसमें लिस्ट वन में पहला स्टेटमेंट है total geographical area of Himachal Pradesh. जो डाटा है वो हेक्टेयर में दिया गया है, लाख हेक्टेयर में। तो total geographical area of Himachal Pradesh is 55.67 lakh hectare. अगर स्क्वायर किलोमीटर में देखें तो पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर है टोटल एरिया हिमाचल प्रदेश का। स्टेटमेंट जो है लिस्ट वन की सेकंड दिया गया है, total area of operational holding, यानी कि परिचालन जोत का कुल क्षेत्रफल। ऑपरेशनल होल्डिंग होती है ऐसा एरिया जिसमें एग्रीकल्चर के लिए उस एरिया का यूज़ किया जाता है, कृषि के लिए। तो हिमाचल प्रदेश में एग्रीकल्चर होल्डिंग का जो टोटल एरिया है वो है 9.44 लाख हेक्टेयर। थर्ड है total area operated by number of farmers, किसानों की संख्या से संचालित क्षेत्र कितना है, ये एरिया है। ऑपरेशनल होल्डिंग का एरिया 9.44 और नंबर ऑफ फार्मर्स हैं 9.97 लाख। ओके, ऑप्शन डी। और लास्ट है एवरेज होल्डिंग साइज, औसतन होल्डिंग आकार जो है एवरेज होल्डिंग साइज 0.95 हेक्टेयर। अगला क्वेश्चन है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बैंकिंग से क्वेश्चन है। फर्स्ट स्टेटमेंट दी गई है, as per 2011 census the average population per branch in the state was 4059। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य के में, राज्य में प्रति शाखा औसत जो है जनसंख्या चार हज़ार उनसठ थी। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, सही नहीं है स्टेटमेंट। जो एवरेज पॉपुलेशन है ब्रांच में दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह की सेंसस के अनुसार वो है बत्तीस सौ दो पीपल पर ब्रांच। ओके, बत्तीस सौ दो है जो है average population per branch. Second statement है the state has a network of double four double two bank branches. राज्य में चार हज़ार चार सौ बाईस बैंक शाखाओं का नेटवर्क है। तो ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट है Shimla is the only urban centre in the state classified by Reserve Bank of India. Shimla एकमात्र शहरी केंद्र है जिसे आरबीआई द्वारा वर्गीकृत किया गया किया गया है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। शिमला राज्य का एकमात्र शहरी केंद्र है जिसे आरबीआई के द्वारा वर्गीकृत किया गया है। फोर्थ स्टेटमेंट है हिमाचल प्रदेश में पीएनबी की 530 शाखाओं का सबसे बड़ा नेटवर्क है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। पीएनबी की 410 ब्रांचेस है हिमाचल प्रदेश में, लेकिन ये सबसे बड़ा नेटवर्क नहीं है। सबसे बड़ा नेटवर्क जो है लार्जेस्ट नेटवर्क है हिमाचल प्रदेश में एसबीआई का। एसबीआई की 430 ब्रांचेस है हिमाचल प्रदेश में।
इसके बाद पीएनबी का नंबर आता है, पीएनबी की 410 है, एसबीआई की 430 है। तो एसबीआई का जो नेटवर्क है वो लार्जेस्ट है। तो यहाँ पूछा गया था क्वेश्चन में करेक्ट स्टेटमेंट, तो only statement third is correct. Okay, option B correct होगा, ओनली थर्ड। एंड और लास्ट में अगर आपने Telegram ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आप Telegram यूज़ नहीं करते या यूज़ नहीं करना चाहते तो आप WhatsApp चैनल भी हमारा ज्वाइन कर सकते हो। WhatsApp चैनल भी क्रिएट किया गया है, तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपना फीडबैक जरूर लिखें कमेंट सेक्शन में। Thank you so much, have a nice day and God bless you all.